तो आज के क्लास में हमारा discussion का टॉपिक है वट डिज़न एलगोरिधम यह क्या है हम किसको बोलते हैं आज के क्लास में उस टॉपिक के बारे में डिसकुशन करेंगे तो चलिए सुरू करते हैं तो पहले एक बेसिक सिंपल एक्जामपल लेते हैं अलगोरिधम वाले कॉंसेप प्रोग्राम लिखना है अगर आपको बोला जाता है कि एक सिंपल डिखो जिसको इससे करके हमारे किया कर सकते यूजर से दो रिशन और कर सके होग तो लिटन उपरेशन कर सकें हर एक कर सी मेरी बट लिखने का तरीका अलग होता है तो वहां पे हम क्या करते हैं addition operation perform करने के लिए हमें जो steps follow करने होंगे उन steps को अगर हम simple terms में represent कर लेते हैं उन simple terms के form में representation जो करते हैं उसको हम बोल सकते हैं algorithm जैसे कि edition करने के लिए लिए फिर स्टेप है कि दो एडी लेने के बाद उनको उनको कारके रहेंगे हो कुछ बेसिक स्ट्रोक्श्यर है कुछ सब्सक्राइब और किसी वी तरह के प्रोग्रामिंग लाइंगूज हैं प्रोग्राम लिख सकते हैं तो पाट चला लेगॉरुत्म क्या है an algorithm is a process or a set of rules required to perform calculations or some other problem-solving operations especially by a computer computers को उसकर के हम कुछ भी calculations कुछ भी problem-solving operations अगर perform करना चाहते हैं तो जिस process के through easily हम क्या कर सकते हैं different type of calculations operations हमारे computer में perform कर सकते हैं उस simple process को हम बोलते हैं algorithm तो अगर formal definition यह फिर ओरिजिनल definition अगर बोले algorithm का तो क्या है दो फॉर्मल डेफिनीशन ऑफ एन algorithm is that it contains the finite state of instruction और series of steps algorithm में क्या होता है कुछ series of steps होते हैं जिन series of steps को लेकि हम क्या करते हैं एक particular function एक particular टास्क के total operations को एक specific order में represent करते हैं ताकि बाद में कभी अगर हम प्रोग्राम लिखे computer को कुछ instruction प्रवाइड करें तो step by step specific order में प्रोग्राम क्या कर सके computer को instruction प्रवाइड कर सकें पता चला क्या है algorithm algorithm is that it contains the finite state of instruction और series of steps यह जो algorithm है यह कुछ series of steps को लेके बनता है which are being carried in a specific order जिसको कि हम एक proper order में यूज करते हैं क्यों पॉप हम some specific task algorithm एक series of steps हैं जिन steps में हम represent करते हैं working process को specific order में जिसको यूज करके हमारा computer कुछ specific task और specific operation करता है तो यह जो algorithm है यह completely एक program यह फिर code नहीं है यह बस एक solution है कोई भी problem का अगर मुझे addition operation करना है तो उसके लिए मुझे प्रोग्राम लिखना पड़ेगा तो प्रोग्राम कैसे लिखो उस problem को solve करने के लिए जो logic हम बनाते हैं जो simple step के form में उसको present करते हैं उस simple logic को हम बोलते है algorithm okay it is not a complete program और कोड़ यह नहीं complete program है नहीं कोड़ है यह क्या है इस जोश्ट लॉजिक यह जिस्ट लॉजिक है किसका एक problem का अगर मुझे कोई भी problem solve करना है कोई प्रोग्राम लिखना है प्रोग्राम लिखने से पहले मैं उसको पहले एक simple raw diagram करूंगा जैसे कि सब्सके करूंगा फिर उसके बाद क्या करूंगा उनको अगर simple steps के form में हम रिप्रेसेंट करते हैं जिस प्रॉस्स के द्वारा उस को मोलते हैं algorithm okay so algorithm actually complete program या फिर कोड नहीं है यह बस एक solution है कोई भी problem का okay which can be represented either in an informal descriptive or description using a flowchart और स्यूडो कोड तो algorithm क्या है पता चला एक series of steps हैं जिन series of steps को हम follow करते हैं या फिर उस करते हैं क्यों कोई भी particular problem के solution को represent करने के लिए जिसको कि हम कोई भी तरह के programming languages क्या कर सकते हैं program लिख सकते हैं और program लिख के computer को instruction provide कर सकते हैं तो एक flow diagram जो है या फिर algorithm जो है algorithm को हम flowchart के थो भी represent कर सकते हैं या फिर pseudo code की थो भी represent कर सकते हैं तो flowchart के बारे में हम तो प्रोग्राम में already पढ़ चुके हैं flowchart मतलब कोई भी प्रोग्राम लिखने से पहले उसको अगर diagrammatic वे में हम रेप्रेजंट करते हैं by using different type of symbols उसको बोलते हैं फ्रोचार्ट सो फ्रोचार्ट की form में भी हम algorithm को represent कर सकते हैं या फिर algorithm अगर हम लिख रहे हैं उस particular algorithm में अगर हम सारे process को step by step plan language या फिर simple language में represent करते हैं तो computer science में उन simple step में represent किया गया algorithm को बोलते है pseudo code ओके सुपता चला algorithm क्या है algorithm एक process है या फिर एक series of steps है जिसको यूज करते हैं हम क्यों एक particular operations या फिर पर्टिकुलर टास्क करना चाहते हैं उनको सिंपल वे में represent करने के लिए तो चलिए algorithm वाले concept को एक real world example को लेके समझने की कोसिस करते हैं सपोज मैंने याप एक example लिया है इसके स्कुइज दो लेमन एच मज्च यू कैन एंड टेक आउट इस जूस इन एक कंटेनर जितना हो सके उतना उसको गेट डिसाल्ट उसके बाद एक रम या फिर फैप पकड़के क्या करना है और सूगर को वहां पे श्टिर करना है ऑगे श्टिर करके जब बिजौल हो जाएगा जब वह सुगर हमारे लिमन घ्रिंक के साहतना चाहेदा गा buzz होने के बाद वहこの कैंटिंगे नेक्स टेप में कुछ वाटर और कुछ आइस वहाँ पे डालेंगे उसके बाद उसको फ्रिज में नेक्स टेप में 5-10 मिनट तक रख लेंगे फिर वहाँ पे ड्रिंक हमारा रेडी हो जाएगा तो यहां पे एक लिमन जिस बनाने के लिए हमने कुछ सीरीज ऑफ स्टेप को इसी तरहां का सिरीज ऑफ स्टेप्स है ना ही वह कोई गोड़ है एक सिंपल ड्रेप्रेजेशें ऑफ प्राप्लम कोई व एक टास्का सिंपल वे औफ रिप्रेजेंटेशन जो है वह है ऐदो देखेंगे एक प्रोग्रांव वाला एक्जामपल लेके अल्गारीज में प्र अभी उसको देखेंगे तो हम यहां पर क्या क्वेश्चन लिए हैं वी विल राइट अल्गुरिदम टू एड़ टू नंबर्स एंटर बाइद यूजर हम यहां पर एक ऐसा अल्गुरिदम लिखेंगे जो कि यूजर को अलाव करेगा वैल्यू दो वैल्यू इंपूट करने के लिए तो कोई भी प्रोग्राम लिखने से पहले पहले उसको स्टो करेंगे मैं फॉंक्शन उसकर कि स्टार्ट करने के बाद उसके बाद हम क्या करेंगे उर ब्लुक्र féle आड करके लए श्टोर कर ब्लार करऄ्गे फ्यर brigade सम्वेडियम्स में ब्यूद्ट करने के बाद उसके बात प्रिंट करेंगे सब्षय व करने के बाद क्रेंगे मंने डिस्टेप लिए अधिक गलते हैं रच को हम बोलते हैं आज क्लास में हम इन यह discuss कि algorithm क्या है algorithm एक process है या फिर एक set of rule है जिसको यूज करते हैं हमारे computer system में पॉप सम स्पेसिफिक टास्क और टुप सम स्पेसिफिक operation किसी भी तरह के टास्क किसी भी तरह के operations computer में पॉप कर रहे हैं उसको simple तरीके में simple series of steps में represent करने के लिए हम यूज करते हैं जिस method को उसको बोलते हैं उसको क्या बोलते हैं इल्गोरिदम क्या है पता चला आज के class में हमने discuss किया algorithm के बारे में आज के लिए इतना ही थैंक यू